नमस्कार, exotic web media digital channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ और ASTROLOGY SERIES में आपका स्वागत है। और हमने कहा इस तरह से हर सैटरडे को हम रात को आठ बजे ये ASTROLOGY SERIES में हमारे साथ surat शहर के नामांकित ASTROLOGER KIRANBHAI THAKKAR, जिनको बाबा के नाम से जानते हैं, वो आज हमारे साथ यहाँ पे उपस्थित है। किरण जी, आपका स्वागत करती हूँ हमारे स्टूडियो में।
नमस्कार, जय गणेश।
जी, जय गणेश। किरण जी जो है एस्ट्रोलॉजी में बहुत ही निष्णांत है और हम आ, हमने कहा था इसी तरह से कि आप आपको अगर आपके बारे में जानना है तो आपको आपका बर्थ date, बर्थ प्लेस, आपका नाम और आप कहाँ से है वो आप हमें भेजना है। साथ में आप दो तीन क्वेश्चंस भी हमें पूछ सकते हैं, तो यहाँ से किरण भाई आपको उसके आंसर देंगे। तो आज की जो ASTROLOGY SERIES में काफ़ी सारे प्रश्न आए हुए हैं, उनमें से हमने थोड़े से आज लिए हैं, दूसरे हम नेक्स्ट एपिसोड में लिए आ, उसको न्याय देंगे। लेकिन जिन्होंने भी आज आ, दिया है उसमें से काफ़ी लोगों ने आ, जो आ, दिया है जब बर्थ date वगैरह, उसमें थोड़ी थोड़ी डिटेल कम दी है। तो मैं ऐसा चाहती हूँ कि जो भी ये कार्यक्रम हमारे देख रहे हैं तो आप पूरा डिटेल हमें भेजिए। सिर्फ बर्थ date अगर भेजेंगे आप तो हम आपका प्रश्न नहीं ले सकते, आपको पूरी डिटेल भेजनी है। और दूसरी बात ये कि हमने जो आपको नंबर दिया है, हमारे चैनल का जो व्हाट्सएप नंबर है nine double two seven six four five seven double zero, यही नंबर पे आपको आपका जो डिटेल है वो वहीं पे ही भेजना है, क्योंकि बहुत सारी जगह पे सब लोगों ने भेजे हैं अपने अपने डिटेल्स। किसी ने कमेंट्स में दे दिया है, किसी ने व्हाट्सएप पे दिया है, किसी ने मैसेंजर में दिया है, मतलब काफ़ी सारों जगह पे लोगों ने भेज दिए हैं।
जी
सो, कोई एक ही जगह पे आप भेजिए, वो बहुत ज़रूरी है, तो उसको हम सही तरह से उसको पूछ सकते हैं इनको। तो आ, पहले आपसे शुरू करते हैं। सो आ, आपका फिर से स्वागत करती हूँ। और हम जो जन्म तारीख और बर्थ प्लेस, बर्थ date की हम जो बात कर रहे थे कि आपका भविष्य जानिए, आपके बारे में जानिए एस्ट्रोलॉजी के द्वारा।
जी, धन्यवाद।
तो हमारे साथ अहमदाबाद से एक प्रश्न आया हुआ है, जिनका नाम है प्रमोद भाई और उनकी बर्थ date है उन्नीस मार्च चौवन।
जी।
उनका जन्म समय है सुबह आठ पचावन, एट फिफ्टी फाइव, और उनका बर्थ प्लेस है अहमदाबाद।
पहले तो थोड़ा सा उनके बारे में बताइए और उनका एक क्वेश्चंस भी है वो भी हम लेंगे।
प्रबोध भाई का एक्चुअली मेष लग्न कुंडली आ रहा है, लग्न अष्टम स्थान में है।
जी।
वो बहुत बड़े धनी है, नॉलेज के अच्छे इंसान हैं। उनका प्रश्न कोई स्पेसिफिक
जी, उनका स्पेसिफिक प्रश्न ये है कि उनका कुछ कोर्ट में केस चल रहा है, तो वो उनमें से कैसे कब बाहर निकलेंगे, ऐसा उनका कहना है कि कब मैं रिलैक्स हो पाऊंगा इसमें से।
जी कोर्ट कोर्ट केस में अभी उनको फायदा होने वाला है। शनि अभी वक्री है, शनि जब मार्गी होगा और सूर्य के नक्षत्र में सूर्य बलवान होगा, वो नौवे महीने में होगा, तब उनको कोर्ट केस में फायदा रहेगा। उनको खाली कोर्ट केस में जीतने के लिए गणपति मंत्र, गणपति अथर्वशीर्ष के पाठ करने होंगे, जिससे उनको काफी फायदा मिलेगा।
जी। जी, तो सर वो पार्ट कौन सा करना है?
गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ बोलते हैं उनको, तो वो उनको करने से उनको काफी फायदा रहेगा।
जी। जी प्रमोद जी, आपको आपका आंसर मिल गया होगा। अभी ज़्यादा जानकारी चाहिए।
जुलाई महीने के बाद में उनको काफी अच्छा फायदा रहेगा, दशा अंतर्दशा के हिसाब से।
जी जी, आपको जुलाई के बाद फ़ायदा रहेगा और आपने जो क्वेश्चंस पूछा था उनका आंसर भी हमने दे दिया है। अगर ज़्यादा आपको इससे भी जानकारी लेनी है तो आप पर्सनली उनका कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी दूसरा जो प्रश्न है आरती मालकी जी का है। उनका date ऑफ बर्थ है थर्टीन जुलाई एटी थ्री।
जी, समय
उनका समय है दो बजकर तीन मिनट पी एम दोपहर को।
दोपहर को।
हाँ जी। और उनका बर्थ प्लेस है अमृतसर, पंजाब। यहाँ पे लाइव कार्यक्रम यहाँ पे चल रहा है।
जी
लाइव जन्माक्षर जो कुंडली इसे बोलते हैं उसका प्रिडिक्शन यहाँ से हो रहा है। हमारे जो एस्ट्रोलॉजर है वो लाइव यहाँ पे देख रहे हैं। आपकी बर्थ date के मुताबिक आपने जो आ, हमें डिटेल्स दी है उनके मुताबिक यहाँ पे हम देख रहे हैं और आपको इसका आंसर भी दे रहे हैं। जी सर।
जी, इनकी कुंडली में एक कालसर्प योग बन रहा है और जो उनको प्रगति नहीं दे रहे हैं और मानसिक टेंशन दे रहा है, ये इनकी कुंडली में खास है।
जी। जी। जी
बाकी उनका कोई पर्टिकुलर प्रश्न हो,
हाँ, पर्टिकुलर दो उनके क्वेश्चंस है। उन्होंने पहले ये पूछा है कि वो कौन सा करियर चॉइस करे कि जिसमें वो आगे बढ़ सके। उनका मतलब दूसरा
I T sector में वो बहुत प्रोफेशनल आगे बढ़ सकते हैं।
ओके।
और दूसरा ये कि अब उनका फ्यूचर कैसा रहेगा?
फ्यूचर में थोड़ा सा मैं बोला वैसे ही कालसर्प योग की पूजा है वो करवानी पड़ेगी, और गुरु और राहु का चांडाल योग है उसका एक विधि करवाना पड़ेगा।
जी जी जी
उनकी कुल देवी पे उनको नियमित दर्शन करने जाना पड़ेगा, या फिर घर के नज़दीक जो माता जी का मंदिर है वहाँ पे हर रविवार को जावे और उनको फूलहार और श्रीफल मिश्री का भोग लगावे, उससे उनको काफ़ी राहत मिलेगी।
जी जी
लेकिन ये कालसर्प की योग की जो उनकी पूजा है वो कैसे भी करके वो करवावे।
जी जी। आरती जी, आपको भी आपका आंसर, आपने जो भी क्वेश्चंस पूछे थे वो आपको हमने यहाँ से आंसर दिया है। ज़्यादा अगर जानकारी लेनी है तो आप नेक्स्ट एपिसोड में पूछ लीजिएगा। और दूसरे है बोघरा मयूर जी, जिनका बर्थ date है surat से है, सत्रह सितंबर इक्यानवे, और उनका twelve P M birth time है। और उनका जो जन्म स्थल है वो है जेसर विलेज, जेसर डिस्ट्रिक्ट, भावनगर।
जी, सत्रह नौ उन्नीस सौ इक्यानवे दोपहर बारह बजे भावनगर।
जी हाँ जी जी जी।
ठीक ठीक।
उनका, हाँ, उनके बारे में आप बताइए और उनका एक क्वेश्चंस भी है तो वो भी हम पूछेंगे आपको।
हम्म उनकी कुंडली में अभी साढ़े सात ही पनौती का योग चल रहा है, जो उनके कार्यकाल में काफी रुकावट डाल रहा है।
जी जी।
तो वो हिसाब से वो थोड़ा फाइनेंशियली भी थोड़ा संभल के चले, काम धंधे में भी थोड़ा संभल के चले।
वही उनका काम के रिलेटेड ही एक क्वेश्चंस भी है कि डायमंड, जी डाई, हाँ जी बोलिए।
साढ़े सात ही पनौती बड़े, हाँ साढ़े सात ही पनौती का योग अभी चल रहा है, फाइनेंशियली उनको थोड़ा दिक्कत ज़्यादा दिख रही है।
जी जी। आ, मयूर जी, आपने सुना होगा आपके बारे में जो हमारे एस्ट्रोलॉजर किरण भाई यहाँ पे है, उन्होंने कहा है, आपका क्वेश्चंस भी था कि डायमंड के बिजनेस में उनको सफलता नहीं मिल रही है, तो उसके लिए वो क्या करें?
डायमंड के बिजनेस में उनको कच्चे डायमंड में वो अच्छा काम कर सकते हैं, पॉलिश डायमंड में थोड़ा दिक्कत रहेगा और डायमंड का काम अच्छा चल सकता है।
जी जी
थोड़ी सी जो कुंडली में रुकावट है वो उनको क्लियर करवानी पड़ेगी।
जी जी
इनके लिए भी गणपति मंत्र और सूर्यदेव को हर रविवार को नदी किनारे जाके, तापी किनारे जाके जल चढ़ावे और वो जल सीधा नदी में गिरना चाहिए, जिससे उनको धंधे में काफी फायदा रहे।
जी जी जी। मयूर जी, आपने सुन लिया होगा कि आ, आ, किरण जी ने क्या कहा है आपको। जो आपको कहा है वो आप करिए तो आपको शायद सफलता मिल सकती है उसमें। और आगे चलते हैं, दूसरा जो क्वेश्चन है वो योगेश भाई का है surat से। उनकी बर्थ date है सेवनटीन जनवरी सिक्सटी सिक्स किरण जी के बारे में भी मैं थोड़ा सा बताऊंगी कि वो गणेश जी के उपासक है और एस्ट्रोलॉजी जो कहते हैं वो उन्होंने जो कहा है वो शायद आपको सही लगे। अगर आपको ऐसा लगे कि नहीं हमने इन्होंने कहा है वो एकदम सही है, तो ज़रूर से like और कमेंट्स हमें दीजिएगा, तो हमें भी पता चले कि इन्होंने जो प्रिडिक्शन किया है वो कैसा रहा आपके लिए। जी हाँ, जन्म date मतलब उनका बर्थ date है seventeen January sixty six and birth place Surat है।
योगेश भाई का जन्म समय, समय
समय उन्होंने दिया नहीं है तो तो नहीं दे सकते हैं।
तो हम नहीं दे सकते उनको।
तो प्लीज़ योगेश जी आप आपका समय हमें भेजिए, तभी हम आपका ये जो प्रश्न है वो हम पूछ सकते हैं। उसके बाद है पार्थ कर है, वो भी surat से है, उनका बर्थ date है फोर्टीन जनवरी नाइन्टी थ्री।
नाइन्टी थ्री
जी, उनका बर्थ टाइम है three forty five A M morning और बर्थ प्लेस surat है।
बर्थ प्लेस।
Exotic web media digital channel का ये ASTROLOGY SERIES में आप सभी का स्वागत है फिर से। और अभी जो चल रहा है बर्थ date और हाँ जी बताइए सर,
जी, क्या पूछना चाहते हैं?
पहले थोड़ा सा ब्रीफ आप दीजिए, उसके बाद उन्होंने दो क्वेश्चंस भी पूछे हैं।
वो भी जो मेहनत कर रहे हैं वो मेहनत के हिसाब से उनका भाग्य खुल नहीं रहा, वो हिसाब से उनका प्रगति नहीं हो रहा है, वही उनके दिमाग में अभी चल रहा है, ऐसा दिख रहा है गोचर के ग्रह के हिसाब से।
जी जी
अभी आप बताइए क्या है?
हाँ, उन्होंने ये पूछा है कि अभी वो जो जहाँ पे जॉब कर रहे हैं तो उसमें उनको प्रमोशन मिलेगा क्या?
प्रमोशन के चांसेस कम है थोड़े।
जी। और दूसरा उनका क्वेश्चन ये है कि अगर वो फास्ट फूड का बिजनेस करना चाहते हैं, चालू अगर करें तो उसमें क्या उसको उनको सक्सेस मिल सकती है?
फास्ट फूड के बिजनेस में हंड्रेड परसेंट उनको सफलता मिल सकती है।
जी, तो पार्थ जी आप फास्ट फूड का बिजनेस कर सकते हैं, आ, उनको मतलब आपको ज़रूर उसमें सफलता मिलेगी। और दूसरा जो आपका क्वेश्चन था कि प्रमोशन आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो उनका चांसेस थोड़े कम है, तो आपको भी आपका जवाब मिल गया होगा। दूसरे भी जो है उन दो लोगों ने और भेजे हैं, लेकिन उनका भी समय नहीं है, जन्म का समय नहीं है। तो रमेश डाबी जी प्लीज़ अगर आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो नेक्स्ट एपिसोड में आपका हम लेंगे क्वेश्चन आंसर, क्योंकि आपने भी जन्म समय हमें भेजा नहीं है। और दूसरे है परेश गोहिल जी, वो भी उन्होंने भी अपना जन्म समय और जन्म स्थल नहीं भेजा है, तो प्लीज़ आप हमें ये सब भेजिए, तभी हम आपका ये आंसर कर सकते हैं। आज हमने इसीलिए थोड़े इतने ही लोगों को शामिल किया है क्योंकि हमें कल जो ग्रहण है उसके बारे में भी हमें थोड़ी डिस्कशन करनी है, तो खास करके इसके लिए हमने हमारा एपिसोड में आज थोड़े क्वेश्चंस लिए हैं। तो पहले तो किरण भाई, जो जून का ये ट्वेंटी ट्वेंटी का पहला सूर्य ग्रहण है, कल जो हो रहा है, तो वो कब होगा, कैसे होगा और कितने बजे होगा, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
जी। कल का ग्रहण सुबह दस बजे तीन मिनट से स्टार्ट होगा और उसका मोक्ष होगा दोपहर को एक बजकर तैंतीस मिनट पे।
जी जी जी।
ठीक है। ग्रहण मिथुन राशि में हो रहा है और आर्द्रा नक्षत्र, मृगशीर्ष और आर्द्रा नक्षत्र में हो रहा है, जो वर्ल्ड की पॉलिटिक्स पे बहुत बड़ा असर डालेगा।
जी। जी।
काफ़ी लोग हमसे पूछे हैं कि भाई ये कोरोना का ऐसा हो जाएगा, लेकिन ये मिथुन राशि में हो रहा है, राहु का नक्षत्र है, बुध का नक्षत्र है, जो पॉलिटिक्स पे असर डालेगा।
जी जी।
जो अभी चल भी रहा है चाइना के साथ में जो डिस्प्यूट चल रहा है, तो ये डिस्प्यूट थोड़ा आगे बढ़ने का असर दिख रहा है।
जी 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 जी।
ये डिस्प्यूट जब भी सूर्य राशि चेंज करेगा उसके बाद में थोड़ा शांत होगा, तब तक ये डिस्प्यूट बढ़ेगा।
जी। अच्छा।
हाँ, ये थोड़ा टेंशन बढ़ाएगा, इसमें काफ़ी और देश भी शामिल होंगे ये डिस्प्यूट में, ऐसा दिख रहा है।
जी जी जी। आ, और ये जो ग्रहण है ज़्यादातर किस पर प्रभाव डाल सकता है?
वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे डालेगा, वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे।
जी जी।
ये सिर्फ अपने देश की पॉलिटिक्स नहीं देखेगा, ये पूरे वर्ल्ड की पॉलिटिक्स पे ये असर डालेगा और ये वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे काफ़ी गहरा असर छोड़ के जाएगा ये ग्रहण।
जी। आ, मतलब बहुत सारे लोगों के मन में है और सारे काफ़ी सारे ज्योतिष वगैरह ने भी बहुत सारी आगाही की हुई है कि ये ग्रहण जो है इसमें काफ़ी सारा खराबी भी हो सकती है, काफ़ी सारा सब कुछ हो सकता है, तो थोड़ा सा बताइए।
हम्म। जी वो
जी
जी, इससे कुदरती आपदा तो आने वाली ही है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ये कृत्रिम आपदा ज़्यादा दिख रही है।
जी। जी।
जैसे वर्ल्ड पॉलिटिक्स में कुछ ऐसे फेरफार होने वाले हैं जो आप बिलीव नहीं कर पाओगे, क्योंकि मिथुन राशि ऑलरेडी वायु तत्व की राशि है, उसके अंदर ये हो रहा है मिथुन राशि में, और सूर्य ऑलरेडी बहुत वीक हो गया और राहु खुद इतना बलवान है कि वो जो दिख रहा है वो वास्तविकता नहीं है।
जी जी। जी
अभी वास्तविकता से काफी अलग चित्र अभी सामने आएगा, ये बता रहा है, और वो भी वर्ल्ड पॉलिटिक्स में आएगा।
जी जी जी। जी जी जी। आ, बहुत ही अच्छी जानकारी आपने दी, पर ग्रहण के बारे में सबको पता ही होता है कि ग्रहण में क्या ध्यान रखना चाहिए, क्या नहीं रखना चाहिए, लेकिन आप क्या कहते हैं कि क्या बेसिक क्या मतलब इसमें करना चाहिए, लोगों को क्या करना चाहिए?
नॉर्मल नॉर्मल ग्रहण के वक्त खाना पीना है, टॉयलेट नहीं जाना है, वो एक सभ्यता के हिसाब से करना है।
जी। जी। जी।
ग्रहण के समय में जो भी आप कार्य करते हैं, जैसे कोई पूजा पाठ है, मंत्र है जो आपके गुरु ने दिए है, वो मंत्र आपको एक हजार गुना ज्यादा फल देता है।
जी। जी। अच्छा, मतलब उसी टाइम आपको मंत्र करने हैं।
हाँ जी, हाँ, तो ग्रहण के समय में वो मंत्र का आपको जाप करना है, जो मंत्र आपको आपके गुरु ने दिए है या फिर आपके इष्ट देव के मंत्र है, वो आप कीजिए, जो एक हजार गुना ज्यादा फल देता है।
जी। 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 जी।
अगर कोई पवित्र नदी के किनारे जाके अगर ये मंत्र किए जाते हैं तो उसका और भी ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है।
रिजल्ट मिलता है। जी।
अगर किसी के पास कोई मंत्र नहीं है तो वो गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ कर सकते हैं।
जी। जी।
जिसके इष्ट देव ठाकुर जी है वो सुदर्शन कवच का पाठ कर सकते हैं।
जी।
तो ये इसको ज्यादा अच्छा फल देगा।
जी। आ,
और काफी कम समय ऐसा आता है कि ग्रहण में अगर आप करते हैं तो उसका एक हजार गुना फल ज्यादा मिले। काफी कम समय ऐसा आता है साल में।
जी। जी। अभी ये ग्रहण की बात है कि कुछ पहले भी आया था और ये बीच में आ रहा है, फिर वापस कुछ सूर्य ग्रहण आ रहा है, तो उसके बारे में भी सर बताइए।
जी, दो चंद्र ग्रहण के बीच में ये सूर्य ग्रहण आ रहा है।
जी।
पंद्रह दिन पहले चंद्र ग्रहण था, अभी पंद्रह दिन के बाद में एक चंद्र ग्रहण है।
जी।
इसी के कारण थोड़ा वर्ल्ड में थोड़ा टेंशन बढ़ेगा। जो टेंशन सूर्य की राशि बदलने के बाद ही थोड़ा शांत हुए ऐसा लग रहा है, क्योंकि एक साथ तीन ग्रहण एक ही महीने में वो थोड़ा वर्ल्ड को परेशान कर रहा है।
जी। जी। परेशान कर सकता है। जी जी जी। और मंदिर कब कब बंद रखते हैं, कब खुलेंगे वो सब?
मंदिर का वेद आज रात से लग जाता है, वो कल दोपहर के बाद में वो खुल जाएंगे, मतलब कल शाम तक तो वो खुल जाएंगे और उसको पूरा साफ धो के उसको वापस दर्शन के लिए खोल सकते हैं।
जी। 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 तो ये थे हमारे ASTROLOGER KIRANBHAI THAKKAR, उनसे हमने ग्रहण के बारे में भी जानकारी ली और जो एस्ट्रोलॉजी में जो भी हमने जो मंगवाए थे आप सबसे कि आपको भी अगर आपके बारे में जानना है तो आप हमें डिटेल भेजिए आपकी, तो आपको भेजना है, फिर से आप ध्यान से सुन लीजिए। आपको भेजना है आपका नाम, आपका बर्थ प्लेस, बर्थ date और बर्थ समय, वेरी इंपॉर्टेंट, एंड कहाँ से आप है वो भी आपको इसमें लिखना है। और दूसरी चीज़, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो एक से दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, वो भी उस पर आप लिख के भेज सकते हैं। लेकिन ये आपको जो भेजना है, अभी आपने ये कार्यक्रम देखा है तो नेक्स्ट सैटरडे से पहले मतलब कि फ्राइडे तक आपको ये पूरी जानकारी आपकी जो भी आप पूछना चाहते हैं वो आपको भेज देनी है, तभी हम ये कार्यक्रम में ले सकेंगे और आपको उसका आंसर हम कर सकते हैं। और बहुत सारा ध्यान, अगर कल ग्रहण है आप उसमें ध्यान रखिएगा और हमारे चैनल ऐसे ही देखते रहिए और बहुत सारे कार्यक्रमों के साथ।
ग्रहण में खास
और मैं वापस किरण जी के पास चलती हूँ। किरण जी, आपको एक संदेश भी देना है कि ग्रहण है तो उसमें क्या आप संदेश देंगे हमारे दर्शकों को?
जितना ज़्यादा हो सके मंत्र पे ध्यान दो, जितना ज़्यादा हो सके।
जी
अगर मंत्र आपके पास नहीं है तो गणपति अथर्वशीर्ष के पाठ करो, ये बहुत ज़रूरी है और बहुत उत्तम समय है आपका अपना खुद का वैल्यू बढ़ाने के लिए, खुद का इम्प्रूवमेंट करने के लिए बहुत बड़ा समय है।
जी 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 और कुछ कहना चाहेंगे सर?
बस आप जो भी करें वो दिल से करें, जो भी करें मन से करें, जो फलदायी रहता है।
जी जी मतलब जो हमारी बात की विश्वास, जो एक ट्रस्ट होता है, विश्वास, श्रद्धा और धीरज, ये हमारा जो थीम है, मतलब ये सूत्र है इस कार्यक्रम का, एस्ट्रोलॉजी का।
धीरज सूत्र।
तो आप ज़रूर से मतलब विश्वास, श्रद्धा और धीरज रखिए और ऐसे ही नेक्स्ट सैटरडे को हम वापस मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार,
नमस्कार, जय गणेश।
जय गणेश।
कोविड नाइनटीन जैसी महामारी से बचने का एक ही तरीका है, इम्यूनिटी बूस्ट करना। सिद्धांत अल्ककैड liquid calcium natural immunity booster, India की एकमात्र कंपनी जो F S S A I, U S F D A, W H O G M P, I S O four five double zero one द्वारा प्रमाणित है। सिद्धांत अल्ककैड में calcium, vitamin D three, magnesium है जो अल्कलाइन, एंटीऑक्सीडेंट, नेचुरल एंटीबायोटिक है और ओ आर पी संतुलित करता है, जो इम्यूनिटी बढ़ाने में एवं सत्तर से भी ज्यादा बीमारियों में सहाय करता है। सिर्फ दो बूंद लिक्विड कैल्शियम रोज सुबह शाम दो सौ पचास एम एल गुनगुने पानी में डाल के पीने से आश्चर्यजनक परिणाम मिलता है। Siddhant lime private limited.